हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं family health care YouTube channel. दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे हैं कि फेयरनेस पर वीडियो बनाइए, बॉडी को गोरा करना है, पूरी बॉडी को गोरा करना है, फेस को गोरा करना है, क्योंकि आज के डेट में गोरा दिखने के लिए बिल्कुल होड़ मची हुई है। इसके लिए कितने सारे केमिकल्स युक्त जो है लोग क्रीम्स यूज करते हैं, केमिकल यूज करते हैं और अपने पूरे फेस को खराब कर लेते हैं। सो उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। बिल्कुल मैं इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूं एक ऐसी औषधि के बारे में जिसका बिल्कुल कोई साइड इफेक्ट नहीं है ये और ये आपके पूरे बॉडी पर काम करेगा। और जिन लोगों को पिंपल्स, झाइयां, दाग धब्बे इस टाइप की प्रॉब्लम है वो सब लोग इसको यूज कर सकते हैं। जो लोग पिंपल से परेशान हैं उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छा काम करने वाली औषधि है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है इस औषधि का। तो जिनको भी इस टाइप का प्रॉब्लम है, दाग धब्बे, पिंपल्स, झाइयां, ब्लैक हेड्स, व्हाइट हेड्स, वो सब लोग इस वीडियो को पूरी तरीके से समझें। अगर बीच में छोड़ देंगे तो कहीं ना कहीं कुछ छूट जाएगा, कुछ मिस्टेक कर देंगे, जिसके वजह से इस दवा का पूरी तरह लाभ आप नहीं ले पाएंगे। तो पूरी तरीके से बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को देखें। तो अगर हम उस दवा की बात करें तो आज एक्चुअली आयुर्वेद पर मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखा है, लेकिन आज मैं जिस औषधि पर बात करने वाला हूं वो है होम्योपैथ, क्योंकि इसको हमने अपने बच्चे पर भी आजमा करके देखा है। मेरा बड़ा लड़का जो कि बहुत ही ज्यादा ग्रसित था, पिंपल्स, किल मुहासे, ब्लैक हेड से बहुत ही ज्यादा परेशान रहा है और आज के डेट में देखेंगे तो बिल्कुल बेदाग चेहरा है, किसी भी प्रकार की एक किल भी नजर नहीं आएगी। तो ये इसको इस्तेमाल किया हुआ है, आप देख सकते हैं। अगर इस दवा की बात करें तो ये homeopath world class company SBL बनाती है और इसका नाम है बेरबेरिस एक्वोफोलियम। ये बहुत ही फेमस दवा है होम्योपैथ का। इसके एक्चुअली बहुत सारे काम हैं। बाकी कामों की अगर हम बात करें, वन बाय वन थोड़ा समझ लेते हैं। तो सबसे पहला इसका सबसे बड़ा जो काम है वो है ब्लड प्यूरिफिकेशन का। आपके खून को साफ करने का सबसे बड़ा ये काम करता है। आपके डाइजेशन सिस्टम को ये दुरुस्त करने का काम करता है। आपके बॉडी में किसी भी न्यूट्रिएंट्स की कमी है तो उस न्यूट्रिएंट्स को बूस्ट करके उसको लेवल पर लाने का काम करता है। जिन लोगों की इम्यूनिटी वीक होने की वजह से हमेशा सर्दी, जुकाम, बुखार रहता है, उनकी इम्यूनिटी सही करके और इस टाइप की प्रॉब्लम से दूर करने का काम करता है। पित्त के कारण जिनके गले में खट्टापन हमेशा रहता है, सर में दर्द होने का चांसेस रहता है, हमेशा पित्त बढ़ जाता है, सर में दर्द होने लगता है, उनके लिए बहुत अच्छा काम करता है।
काफी लोगों के सिर में एक्जिमा हो जाता है, त्वचा के जितनी सारी प्रॉब्लम है, एक्जिमा, सोराइसिस वगैरह, सर में एक्जिमा हो जाता है, जिसकी वजह से पूरी त्वचा खराब होने लग जाती है, फेस पर या कहीं पर भी चकत्ता पड़ने लग जाता है। इस टाइप की जितनी सारी डिसीज होती है स्किन की, उसके लिए ये औषधि बहुत कामयाब होती है। आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहें, और भी हम बात करने वाले हैं, सिर्फ इसी से काम चलने वाला नहीं है, और भी है इसके साथ में क्रीम वगैरह सब मैं बताऊंगा। बस आप इस वीडियो को पूरी देखें, बीच में स्किप ना करें, नहीं तो मिस कर जाएंगे। उसके अलावा स्किन को गोरा करने में बहुत ही ज्यादा मदद करता है। रीजन उसका यह है, लोग कहेंगे कैसे गोरा करता है, जिनके अंदर मेलेनिन की मात्रा ज्यादा होती है उनका कलर डार्क होता चला जाता है, तो यह मेलेनिन को कम करने का काम करता है। मेलेनिन कम जैसे ही होगा वैसे ही आपका पूरी बॉडी, होल सोल पूरी बॉडी और आपका फेस गोरा दिखने लग जाएगा। तो यह मेलेनिन को कम करने का काम करता है। इसके अलावा सोराइसिस, एक्जिमा, सुजाक वगैरह प्रॉब्लम में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। इस टाइप की जितनी सारी स्किन की प्रॉब्लम है उन सब में आप इसको ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसको लेना कैसे है और कौन-कौन से लोग कैसे लेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जिनको बहुत ही ज्यादा दाग धब्बे, पिंपल्स हैं, चेहरे पर बहुत ही ज्यादा दाने हैं, उनके लिए एक्चुअली इसे लगाना भी है और पीना भी है। और चूंकि ये होम्योपैथ है तो होम्योपैथ इतना जल्दी असर नहीं करता। होम्योपैथ के लिए आपको इसके लिए समय देना होगा, 4 से 6 महीने आपको समय देना होगा, उसके बाद इसका रिजल्ट आपको मिलेगा। तो इसको पीने की अगर हम बात करें तो ये आधा कप पानी के अंदर, पानी नॉर्मल होना चाहिए, वो फ्रिज का नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल पानी होना चाहिए वातावरण के हिसाब से। उसके अंदर 10 बूंद ये बेरबेरिस इक्वफोलियम को डालिए और उसको पीजिए। ये 3 टाइम आपको पीना है। जिन लोगों को पिंपल्स, दाग धब्बे हैं या फिर जिन लोगों को गोरा होना है, इन सभी में पीने की जो क्वांटिटी है बिल्कुल भी सेम रहेगी। स्किन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो ये बिल्कुल सेम रहेगा। ये बेरबेरिस एक्वाफोलियम ये मदर टिंचर में है, इसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से बाय कर सकते हैं या फिर किसी भी होम्योपैथ मेडिकल से आप इसको बाय कर सकते हैं। और उसके अलावा जिन लोगों को बहुत ही ज्यादा पिंपल्स हो रहे हैं वो 10 बूंद गुलाब जल और 10 बूंद ये बेरबेरिस इक्वफोलियम को लेकर के और उसको मिक्स करके आप किसी भी रुई से, रुई के फूहे से आप इसको पूरे फेस पर लगा सकते हैं। रात को फेस धोने के बाद लगाएं और सुबह सादे पानी से आप धो लें। जिन लोगों को लगता है कि ये लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो उसके लिए, उन लोगों के लिए बेरबेरिस इक्वफोलियम का जेल आता है, ये आप लगा सकते हैं। ये थोड़ा सा एलोइस आपके फेस पर देगा, इसीलिए इसको नाइट में लगाना है। रात में लगा करके पूरे रात छोड़ दें और सुबह सादे पानी से उसको वॉश कर लें, यानी कि पिए इसको और रात में लगाएं इसको। उसके बाद जिनको गोरा होना है और बहुत ही ज्यादा पिंपल्स हैं तो वो इसको पीना ही पीना है। रात में ये जेल लगा सकते हैं, या फिर जिनको पिंपल्स नहीं है सिर्फ गोरा होना है तो वो इसको छोड़ दें। ज्यादा पिंपल्स हैं तो ये नाइट में लगा सकते हैं, ज्यादा पिंपल्स नहीं है सिर्फ फेयरनेस चाहिए तो इसको पिएंगे तो पूरी बॉडी आपकी फेयर होगी और फेस भी फेयर होगा। लेकिन फेस एक्चुअली बॉडी से हमेशा डार्क रहता है, तो फेस को फेयर करने के लिए आपको साथ में इक्विप्लस आपको क्रीम लेना है। ये पूरी किट आएगी, मैंने किट ही मंगाया था और ये जो है आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप पूरी किट मंगा सकते हैं या फिर अलग-अलग चाहें तो मंगा सकते हैं। और ये जो है इक्विप्लस, ये आप जो है बिल्कुल फेयरनेस क्रीम की तरह यूज करेंगे, सुबह शाम दोनों टाइम यूज कर सकते हैं। जिन लोगों को फेयर होना है वो सिर्फ इसको पिए और ये क्रीम लगाएं, लेकिन जिनके ऊपर बहुत ही ज्यादा पिंपल्स हैं वो तीनों ही यूज करें, यानी कि इसको पीना है तीन टाइम और इसका जेल जो है बेरबेरिस इक्विफोलियम का जेल वो नाइट में लगा करके पूरे नाइट रहने देना है और दिन के अंदर आप ये फेयरनेस क्रीम यूज कर सकते हैं। ये आपको करना है करीब करीब चार से छह महीने, उसके बाद आपको रिजल्ट मिलेगा, लेकिन इसका रिजल्ट बिल्कुल परमानेंट होगा। पिंपल्स जो है हमेशा के लिए गायब होंगे। और उसके अलावा मैं ये कहना चाहूंगा कि इसका मतलब ये नहीं है कि आपका फेस अगर फेयर हो गया, आपकी बॉडी फेयर हो गई इस औषधि से, तो ये हमेशा के लिए, एक बार अगर हो गया तो हमेशा के लिए फेयर रहेगा, ऐसा नहीं है। जैसे ही आप औषधि को छोड़ेंगे तो जो आपका नेचुरल टोन है आपके बॉडी का, उस टोन में आपकी बॉडी आ जाएगी। लेकिन हमेशा के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप इस औषधि को लेते रह सकते हैं और ये जो है क्रीम इक्विप्लस, आप इसको यूज कर सकते हैं। ये होम्योपैथ है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप लॉन्ग टाइम तक ले सकते हैं, आप हमेशा ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये थे पूरी होलसेल बॉडी को फेयर करने के लिए और आपके फेस को फेयर करने के लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ Share कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि सारी हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पूरी की पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेशन के साथ में। आपका दिन शुभ हो।